Hello guys, welcome to my channel. मैं हूं Raj Jatav. आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात बता दूं, अगर आप सोच रहे हैं मिडनाइट रेंज में कोई फ़ोन परचेस करने की, तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। OPPO ने एक नया मॉडल लॉन्च किया है OPPO 17 के, उसके specification के बारे में, कैमरा quality और बाकी सारे रिव्यू चेक करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले देख लेते हैं गाइस बॉक्स ब्रांडिंग के बारे में। OPPO का A17 के नीचे मेंशन है, ऊपर 332 लिखा हुआ है। पीछे साइड देखेंगे तो डिस्प्ले, बैटरी, कैमरा quality और बाकी सारी चीज़ें लिखी हुई हैं नॉर्मली। और इसके सबसे नीचे देखे जाएंगे तो प्राइसिंग वगैरह लिखी हुई है। तो प्राइसिंग जो है वीडियो में मैं आखिरी में आपको बताता हूँ। बॉक्स कट कर लिया मैंने, ओपन कर लेते हैं इसको। बॉक्स ओपन कर रहा हूँ मैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें। बॉक्स के अंदर एक मिनी बॉक्स में कुछ यूज़र मेनू का एक सिम इंजेक्टर टू निकला है, कुछ यूज़र मेनू गाइड निकली हुई है जो नॉर्मली है। इसके बाद में देखा जाएगा तो एक सिलिकॉन केस कवर है जो कि बहुत ही हल्की quality का है, साइड में मैट है और बीच में ट्रांसपेरेंट है, कि काफ़ी हल्का है। इससे प्रोटेक्शन मिलेगा नहीं मिलेगा पता नहीं। अब मोबाइल को एक साइड रखते हुए और बाकी सारी एसेसरीज वगैरह बॉक्स में देख लेते हैं।
बॉक्स के अंदर हमें 10 वाट का एडाप्टर मिलता है जो कि एक घंटे एक घंटे 10 मिनट में मोबाइल को फुल चार्ज कर देगा। केबल देख लेते हैं, केबल में जो है we eight cable मिलती है, यहाँ पे सी टाइप केबल हमें नहीं मिलती है। यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि सी टाइप केबल कंपनी को देनी चाहिए थी। फ़ोन को ओपन कर लेते हैं हम। फ़ोन का व्यू बहुत ही बढ़िया है। पीछे एक कैमरा दिया है, उसके नीचे फ्लैश दी हुई है, साइड में फ्लैट है। फ़ोन की लुकिंग वाइज बहुत ही बढ़िया quality है और पकड़ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। फ़ोन के फिजिकल व्यू में देख लेते हैं हम। फ़ोन के राइट हैंड साइड में वॉल्यूम की दी हुई है, उसके नीचे फिंगरप्रिंट सेंसर है जो कि ऑन ऑफ की भी है। साथ में नीचे देखते हैं स्पीकर का पॉइंट दिया हुआ है, we eight charging point दिया है, माइक दिया है और three point five M M का हेडफोन जैक दिया है। लेफ्ट हैंड साइड सिम देख लेते हैं हम, यहाँ पे सिम लगती है और मेमोरी कार्ड लगती है। तो ये हाइब्रिड है या नहीं इसको ओपन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोनों सिम और मेमोरी कार्ड एक साथ लगा सकते हैं। वन टी बी मेमोरी card ये सपोर्ट करेगा हमें। बैक साइड देख लेते हैं तो बैक साइड पूरा फ्लैट है, लेकिन कैमरे के नीचे फ्लैश है और फ्लैश के नीचे कुछ टेक्सचर डिजाइन दे रखी है जो कि फ़ोन को थोड़ा प्रीमियम लुक देती है।
गाइस फ़ोन की डिस्प्ले साइज़ देख लेते हैं। डिस्प्ले साइज़ में डिस्प्ले जो है आईपीएस डिस्प्ले दी है कंपनी ने यहाँ पे हमको, और डिस्प्ले का जो साइज़ है 6.56 इंचेस की लॉर्ज डिस्प्ले है। डिस्प्ले काफ़ी बड़ी है, लेकिन जो है 60 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले, यहाँ पे 90 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले नहीं है। फ़ोन 10,000 के समथिंग का रेंज का है, इसलिए हाँ 90 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले नहीं है, बट स्मूथ quality और टचिंग फील वगैरह 120 हर्ट्ज़ की फीलिंग बताई है, लेकिन ऐसा कुछ चलाने में लगता नहीं है। अब इसके रेटिना की बात करें तो 89.8% का स्क्रीन रेटिना है। गाइस OPPO का ये जो वेरिएंट है वो OPPO A17K तीन चौंसठ में आता है, तीन चौंसठ में आता है। इसकी प्राइसिंग जो रहने वाली है ना वो होने वाली है 9499। तो इतनी कम प्राइस सेगमेंट में जो फ़ोन आ रहा है तो उसमें इंटरनल मेमोरी भी कम है, इतनी कोई खास ज़्यादा नहीं है। तो इसमें जो फालतू की ऐप्स है वो डिलीट कर सकते हैं आप, जो आपके यूजर्स में नहीं आने वाली है वो सारी ऐप्स को आप हटा देंगे तो बहुत बेहतरीन बढ़िया चलेगा ये फ़ोन, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि फालतू की ऐप्स रखने की फ़ोन में कोई ज़रूरत नहीं है। स्टार्टिंग में कई सारी ऐपों के एड वगैरह आए हुए हैं जहाँ पे कई सारी ऐप्स जो ऐसी दे रखी है जहाँ पे इनका कोई भी ज़्यादा यूज़ नहीं होता, तो वो आप आपके हिसाब से हटा सकते हैं। अब घूम फिर के आ जाते हैं कैमरे रिव्यू पे। तो कैमरे रिव्यू में मैंने कैमरे के कई सारे टेस्ट कर रखे हैं, तो वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। कैमरे में फर्स्ट नॉर्मल फ़ोटो जो ली हुई है कैमरे के बैक रियर कैमरे से, वो मैं शो करता हूँ। ये जो आठ मेगापिक्सल का इसका रियर कैमरा है, बैक कैमरे का जो फ़ोटो है वो थोड़ी बहुत ठीक आ रही है, जूम करने पे भी थोड़ी बहुत ठीक आ रही है। इससे हम यूँ नहीं कह सकते कि कम quality है, हाँ ठीक ठाक फ़ोटो आ रही है, अच्छी quality है, इसको अच्छा कह सकते हैं हम। दस में से आठ अंक देंगे इसमें। वीडियो quality देख लेते हो, वीडियो quality भी ठीक ठाक है इसकी, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन नाइट विज़न जो है, नाइट विज़न का जो फ़ोटो है उसका देख लेते हैं हम रिव्यू, तो उसका रिव्यू जो है ना उसकी कई ज़्यादा कमियां हैं उसमें, इतना अच्छा quality नहीं दिखाई दे रही है, ना ही ज़्यादा जूम हो रहा है, तो नाइट विज़न इसका कोई ख़ास ज़्यादा अच्छा नहीं है। अब प्रो मोड पे आ जाते हैं। प्रो मोड में दो तीन ऑप्शन दिए, टाइम लैप्स दे रखा है और पनोरमा दे रखा है और एक और मोड दे रखा है, लेकिन यहाँ पे जो है ना स्लो मोशन वो नहीं है। फ्रंट कैमरा पाँच मेगापिक्सल है, उसका फ़ोटो देख लेते हैं। फ्रंट कैमरे का जो है वो पाँच मेगापिक्सल का फ़ोटो ठीक ठाक आ रहा है, जूम करने पे भी अच्छी quality देखने को लग रही है। लेकिन ये बात पक्की है कि अगर आप वीडियो मेकर हैं, वीडियो वगैरह बनाते हैं, टिकटॉक बनाते हैं, तो वे कैमरा इतना स्पेशल नहीं है जो आपको सपोर्ट दे पाएगा। फ़ोन की सेटिंग को देख लेते हैं हम। फ़ोन की सेटिंग में कई सारी सेटिंग दे रखी हैं। सेटिंग के अंदर हम देखते हैं तो यहाँ पे जो ऑप्शंस आता है डिस्प्ले सेटिंग में, तो डिस्प्ले में नेविगेटर को अपन यूज़ कर सकते हैं या फिर स्वीप को भी यूज़ कर सकते हैं। स्वीप से राइट लेफ्ट से बैक और ऑप्शंस का निशान आ जाता है, तो उसको भी डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं, जिसमें नीचे कोई बारकोड पे कुछ भी नहीं दिखाई देता। यहाँ पे वन हैंड से हम फ़ोन ऑपरेट कर सकते हैं, वन हैंड से दो डिस्प्ले फ़ोन में चल जाएंगी, जिससे कि हम दोनों डिस्प्ले को इजीली यूज़ कर पाएंगे। अब यहाँ पे स्क्रीनशॉट को देख लेते हैं हम। स्क्रीनशॉट के दो तीन ऑप्शन दे रखे हैं, टेप करके दबा के रखना है या स्वीप करना है, ये सब दो तीन तरीकों से हम स्क्रीनशॉट को भी ऑन कर सकते हैं, जिससे हम फ़ोन में स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे ओ टी जी ऑप्शन है, इसको ऑन करेंगे तो ओ टी जी कनेक्ट होगी, आप ऑन नहीं करोगे तो ओ टी जी कितना भी लगाओगे ऑन नहीं होगी डिस्प्ले में अंदर फाइल मैनेजर में। फ़ोन की स्टोरेज देख लेते हैं हम। फ़ोन की स्टोरेज जो सेटिंग में देखते हैं तो चौंसठ जी बी स्टोरेज फ़ोन की है, तीन चौंसठ का वेरिएंट है तो। लेकिन सिस्टम मेमोरी जो लेता है वो भी यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं, तो सिस्टम यहाँ पे करीब करीब सत्ताईस परसेंट, मतलब कि अब देखा जाए मोटा मोटा सत्रह से अट्ठारह जी बी ओनली सिस्टम ही यहाँ पे इंटरनल मेमोरी ले रहा है, बाकी की मेमोरी हम यूज़ कर सकते हैं। फ़ोन में एक्सटेंडेड रैम का ऑप्शन दे रखा है यहाँ पे एक जी बी से लेके चार जी बी तक। हाँ, चार जी बी तक हम एक्सटेंडेड रैम का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो तीन जी बी रैम कंपनी ने यहाँ पे दी है तो वो बढ़ाकर हम सात जी बी में यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम देखेंगे एंड्रॉयड वर्जन के बारे में, तो कंपनी ने जो एंड्रॉयड वर्जन यहाँ पे दिया है वो लेटेस्ट दिया है ट्वेल्व का। ये ट्वेल्व का लेटेस्ट एंड्रॉयड वर्जन है। अब इसके साथ में जो अपग्रेडेशन आएगा तो ये अपग्रेड भी हो जाएगा। अगर आपका कोई फ्रेंड है जो दस हज़ार की रेंज में कोई फ़ोन लेने वाला है तो ये वीडियो उसको ज़रूर शेयर करें, जिससे उसकी हेल्प हो सके एक अच्छा प्रोडक्ट परचेस करने में। इसमें कई सारी quality और रिव्यू हमने दिखाए हैं आपको डीपली।
फ़ोन में स्प्लिट स्क्रीन का भी ऑप्शन दे रखा है। यहाँ पे सेटिंग के अंदर हम स्प्लिट स्क्रीन करके इसको चला सकते हैं। मतलब स्प्लिट स्क्रीन करने के बाद में एक फ़ोन के अंदर दो स्क्रीनें आराम से हम चला सकते हैं, दो चीज़ अलग-अलग हम यूज़ कर सकते हैं। उसको कैसे करेंगे सेटिंग में दिखाई दे रहा है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम और भी अच्छे अच्छे रिव्यू आपको फ़ोन के बारे में देंगे, अंदर से डिटेलिंग वगैरह निकाल के देंगे। सपोर्ट करें हमें। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें और कोई भी फ़ोन लेने वाला है आपका फ्रेंड तो उसको ये वीडियो ज़रूर शेयर करें जिससे उसकी हेल्प हो पाए।